म्हें नमस्ते आज के वीडियो में जानेंगे की अलग-अलग प्रकार के रिजिस्टेंस को जो कि हम है स्क्रीन पर ऑलप की रूप में दिखाई दे रहे हैं इन स्क्रेन को हम कैसे पैरलल में कनेक्शन क्यों क говорят आपके तो इस पर से स्चाला करें चेली आपन देखते हैं अभी तो पहले वीडियो ने स्जै कैसे तो पहले मैं सरेगी नियुकित करते हैं तो 31 में जी सार्कीट में जिसका पर नंबर देते हो रों रोर ठी तीनों के दो-दो पॉइंट निकलेंगे और दो-दो जो पॉइंट निकलेंगे रजिस्टेंसों के उनके आपस के एक-एक सिरे बन-बन सिरे और टू-टू सिरे को लेके अपन आपस में जोड़ देंगे और फिर इसको क्या करेंगे अब फर्स्ट और लास्ट वाले सिरो पर 230 बोल्ट सप्लाई देंगे तो वो सभी बल पैरलर में क्या होता बोल्टेज बराबर चलता है समान चलता है करेंट क्या होता अलग अलग हो जाता है तो अपन सरक्रेट के द्वार इसी तरीके से इसको देखते हैं कि R1, R2 के एक-एक सेरे लेके आपस में जोड़ देंगे और 1-1 वाले सेरे एक साइट जोड़ के उसमें 230 बोल्ट सप्लाई देंगे जो अपने घरों पर कनेक्शन होते हैं वो पैरलर ही कनेक्शन होते हैं क्योगी हर कमरे हर बोल्ट के पास न्यूटल और फेस बराबर होता है जिसको बन समानतर क्रम पर भी बोलते हैं सर इस डाइगराम में I1, I2, I3 करके भी लिखा है वो क्या है जिए करेंट है I1, I2 और I3 करेंट मतलब जो क्या होता है इसमें अलग-अलग होता चला जाता है इसके लिए सरक्रेट के दौर और I1, I2 और I3 करेंट को दर्सा रहा है एमपे जिसको बन बोलते है आड रजिस्टेंज को दर्साता है और भी बोल्टेज को दर्साता है I1 का मतलब जाना है पहले बल्फ में बहने वाली करेंट तो क्या हम इसे प्रेक्टिकल में भी देगेंगे चालिस वाट के वलफ लिये हुए हैं ठीक है ना? और इस तीनों बल्फों को जब अपन पैरलर में जोड़ेंगे तो इसमें देखो अपने हर बल्फों में होल्डर में एक बलेक और एक रैड कलर की वायर जोड़ी हुई हैं इस पर अपन क्या करेंगे रेड रेड और ब्लेक बिलेक वाली वायरों को आपस में R1, R2 और R3 जैसे जैसे अपन ने मान लिए सरकेट की तो R1 है इसका रेड वाला पॉइंट लेंगे और R2 के रेड वाले पॉइंट से इसको connect कर देंगे जैसे हमने R3 वाले का रेड वाला सिरा लेके भी अपन इसके पॉइंट में इसको connect कर देंगे क्या यहाँ पर रेड और ब्लैक माईने रखते हैं नहींने के ऐसा कुछ भी माईना नहीं आप ब्लैक भी सकते हो रेड भी ले सकते हो बस बस इसमें क्या करने कुलर कोड करने में हो नहीं हुटा कि कौन एक चला गह उसमें जोडने में भी सरलता होती है और कनेक्शन करने में भी अपन को सर आसानी मिलती है तो अपन ने जे देखो तीनों और वन और टू आर थरी के रजिस्टेंस लिए बल्फों को लिया है और उनको आपस में जोड़के रखा हुआ है ठीक है ना इसी प्रकार से अपन ए ब्लैक वाले वायरों के भी आरवन और टू आर थरी जे एक सिरे अपन होंके आपस के एक पॉइंट आपस में जोड़के बन वन और टू डू जे इस तरीके से रेड और जी हो गए अपने ब्लैक इसके पहले मैं यह भी पूछना चाहूंगा कि हमारे बल्फ कितने वाट के हैं बल्फ तीनों एक से बाट के इसमें बाट से कोई मतलम नहीं आप 40 वाले को भी मिलेगी और आर थ्री वाले को भी मिलेगी है ना इसलिए इसमें बाट का कोई ऐसा नहीं है कि आप को बल्फ लगा सकते हो आप 60 का 100 ठीक है तो इसके दोनों तीनों बल्फों के तीन-चीन से आपस में अपने कनेट कर दिये अब ब्लैक और जो रेड वाले से इ हमें से पावर दे सके मैं सप्लाई से अपन इसको एक न्यूटल और एक फेस देंगे 500 बॉल्ट सप्लाई इस तरीके से इसको पन जोड़ देंगे एक सप्लाई और इसमें भी ऐसा कोई जरूर नहीं की ब्लैक और मैं फेस देना की रेड में पन किसी पर भी एक प्लस और एक माइनस दे सकते एक न्यूटल और जिपावर केवल से इसको कनेक्ट कर देंगे यहां पर 230 बोल्ट सप्ल इसलिए पर इसका सोचों करें और तीनों बल्फों को चोड़ देंगे अब आप देख पा रहे हैं सामने तीनों बल्फ पूरी शम्ता से जल रही है इसमें सभी बल्फों पर जो बोल्टेज यह 230-230 बोल्टेज बराबर समान बह रही है बोल्टेज लेकिन करेंट करेंट अलग अलग चलता है पैरलर कनेक्शन पर इस यह सारे बल्फ इतने अच्छी तरी किसे कैसे चल रहे हैं क्योंकि इसमें सभी को अपनने पैरलर जोड़के रखा सभी को न्यूटल फेस न्यूटल फेस 230-230-230 बोल्ट बराबर मिल रहा है तो यहां पर सीरीज और पैरलल के आप देखिए हर होल्डर में न्यूटल फेस न्यूटल फेस बराबर गए हुए हैं जबकि उसमें एक के बाद एक अपन कंटिन्यू जोड़ते चले जाते हैं तो अपने इसको मीटर के द्वारा चेक कर सकते हैं बोल्टेज 200-200 बराबर होता अगर अपन को देखना भी चा अपना मल्टिमीटर है इसको साड़े 700 AC में लगाना है और यहां पर अपने इसको एक प्लस और एक माइनस पर रखेंगे जह और इसमें जब काम करना तो आपको सावधानी रखना कि आपस में कोई भी तार टैच हो नहीं चाहिए जह देखिए मैंने दोनों पर एक प्लस औ पर अगर चेक करेंगे तो धाइसो धाइसो बोल्टेज बराबर बताएगा तो दोस्तों आपने जाना इस वीडियो में कि किस प्रकार से अलगलग तीन रेजिस्टेंश रहें हमको पैरलल में कनेक किया सर्व थोड़ा उधारन जानना चाहूँगा कि यह पैरललल कनेक्शन सबसे जादा यूज होने वाला कनेक्शन है पैरलर कनेक्शन जो अपने घरों पर कहीं भी कोई भी उप्रण जैसे अपने घर पर पंखा लगा है बल्फ लगा जब तक उसको धाइसो बोल्टेज नहीं मिलेगा प्लस माइनस बराबर नहीं मिलेगा तब तक वो बराबर नह जलेगा समान अंतर का मतलब है कि उसको ऊपर से नीचे तक बोल्टेज एक सा होना चाहिए ऐसा नहीं कि एक कमरे में बॉल्टेज कम है दूसरे में या एक बलफ को करण लगबख पैरलल में ही कनेक्शन करना आ गया हूँ